नमस्कार नीतिस कुकिंग में आपका स्वागत है तो फ्रेंड्स दिवाली आ रही है और दही बड़े बनाने का सबका मन करता है दिवाली होली त्योहारों की स्पेशलिटी होती है दही बड़े तो मेरा वीडियो आप आखिर तक देखिएगा मैं आपको कुछ अलग टाइप तो फ्रेंड्स दही बड़े बनाये जाते हैं हमेशा उड़त की दुली दाल से तो यह मैंने आदा कप दुली उड़त की दाल ली है और इसको मैंने अच्छे से धो लिया दो तीन बार धो करके मैंने भिगोया था मिनिमम इसको चार घंटे तो आपको भिगो नहीं वैसे ज ग्राइन करने के लिए आपको बहुत ध्यान रखना है अगर आप इस तरह के दही बड़े बना रहे हैं तो आप पानी बिल्कुल मिनिमम डालिएगा जितना जरूरी है बस उतना ही क्योंकि हमें इसका बैटर बनाना है वह एकदम ठिक होना चाहिए तब ही इस ताइप के द दही गुजिया का अगर आपने नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा उसका भी बैटर मैंने इसी तरह का थिक बनाया था ऐसा थिक बैटर हमें चाहिए यह देखिए पानी बहुत ही मिनिमम डालना है तो यह दही बड़े का बैटर त फिर बंद करें अब इसको हम फैटेंगे जितना अच्छा इसको फैटेंगे आप लगभग पांच मिनिट करीब इसको फैटिएगा बीच में मैं तेल गरम करने के लिए चड़ा देती हूं यह देखिए तो यह तेल हमने ले लिया है इसको बहुत तेज गरम नहीं करना है इसको हमें बिल्कुल मीडियम लो के बीच में ही गरम करना है इससे जादा नहीं करना है यह देखिए दही मैंने बिल्कुल दही बल्ली का जो है यह मिक्शर बहुत ही अच्छे से एकदम फ्लफी कर लिया इसको ताकि एकदम सॉफ्ट बनेगा यह दही बड़े हमारे एकदम स्पंजी बनेंगे यह देखिए तो यह हमारा फेंट लिया है इसमें डालेंगे हम वन फोर्ट टेबल स्पून हींग इससे बहुत यची महें काती और थोड़ा सा नमक डाल लेते ह अब इसको एक बार और अच्छे से फैक लेते हैं बहुत ही बढ़िया हो जाएगा यह यहां पर आप कंजूसी मत करेंगा फेकने में बिल्कुल भी तब देखिए यह मैंने लिया है एक चकला और कोई भी आप किचिन काउंटर पर आपको चैना बोर्ड रखना चाहते है व बिल्कुल भी दही बड़े बनाते समय आपको पानी बहुत हर उस पे स्टैप के उपर आपको यूज करना होता है तो यह देखिए अब मैंने लिए यहां पर फ्रेंड एक चूडी लिए आप कोई सी भी चूडी ले ले लेकिन थोड़ी सी यह देखिए इसकी थिकनेस चू इस मिक्षर को फ्रेंड्स हम इसको चूडी के अंदर फैलाएंगे और चूडी को बिल्कुल अच्छे से भर लेंगे उसके लेविल तक चूडी के लेविल तक यह देखिए वीच बीच में हाथ आप गीले कर लीजेगा अगर हातों में चिपक रहे तो मैंने पहले से बहु दही बड़े के लिए यह देखिए इस तरह से अब नैपकिन को उठाएंगे हैंकी को अब यह हैंकी उठाकर यह दए बड़े को हम लेलेंगे हाथ में हाथ घीले रखने हैं आपको यह देखिए आसानी से आ गया और हातों हात ही इसको बिना होल्ड किये हम इसको डाल जो हमने पहले से ही गरम करने रखा था, यह देखिए, थोड़े से उंगलियों के निशान आएंगे, कोई बत नी वो तो आते ही हैं, दईवड़ा बनाते हैं, तो बिल्कुल सेम प्रोसेस से हम एक और दईवड़ा बना के दिखाती हूँ, आपको यह देखिए, हमने थोड़ मीडियम के बीच में ही फ्लेम रखनी, अब यह देखिए, मैं पास से और दिखाती हूँ आपको, यह देखिए, बिल्कुल, इसी तरह से आपको बनाने हैं, और दईवड़े जब हम कढ़ाई में डालते हैं, तो थोड़े वो छीटे भी पानी के दईवड़े के, उसमें ज जैसे जैसे दईवड़े सिखते जाएंगे, हम इनको पलटते जाएंगे, और इनको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको सेकेंगे, थोड़े से क्रिस्पी भी हो जाने चाहिए, और जो जो सिखता जाएगा, उसको हम एक एक करके टिशु पेपर पर निकाल लेंगे, क्योंकि ये तेल जो है थोड़ा बहुत पी जाते हैं, तो वो टिशु पेपर एब्सॉप कर लेगा, तो ये देखिए मैंने एक एक करके, और जैसे कड़ाई में जगे बचती जा रही है, निकालते जाएंगे, हम इसके अंदर हम और दईवड़े डालते जाएंगे, इसी आप जरूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो भी बहुत ही अच्छे लगते हैं, और फेस्टिवल के मौके पे जरूर बनते हैं, तो देखिए हमने हमारा बैच पुरा त्यार कर लिया है, और ये दही बड़े बन चुके हैं, एक दम गोल गोल, इस्पंजी ये देखिए कितने स्पंजी और कितने सॉफ्ट और बाहर से एकदम क्रिस्पी नमक भी है, इसके अंदर आप ऐसी चट्मी से भी खा सकते हैं, इनको इतने गजब के लगते हैं, तो आप देखिए फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है आगे का प्रोसेस, हम थोड़ा प्रेंजी हो जाएंगे, इसमें पानी चला जाएगा थोड़ा सा, तो थोड़े से एकदम सौगी से हो जाएंगे, और वैसे हमें चाहिए होते हैं, ये देखिए लगबग आदे से घंटे से ज्यादा हो चुका है हमारे दही बड़े एकदम भीग चुके हैं, एकदम खाने के लिए तयार हो चुके हैं, सौफ्ट हो चुके हैं, ये देखिए कितने बढ़िया सौगी हो गए हैं, तो अब हम क्या करेंगे, एक-एक दही बढ़े को इसमें से हम निकालेंगे, और इसको अच्छे से निचोडेंगे, ये देखिए, तो मैं पहले एक प्लेट रख लेती ह तो है, इसका हम रिमूब कर देंगे, इसमें से, और इसी तरह से सारे दही बढ़े को हम, इस पंजी बढ़े हमारे, उनको हम ऐसे थोड़ा सा इनको दबा के, एकसेस वाटर बस हमें इसमें से निकालना है, ये देखिए, इस तरह से, बहुत ही जंटली करना है, वनना दही बढ़े का शेप खराब हो जाएगा, तूट दी सकते हैं ये, तो लीजिए हमारे दही बढ़े पूरे बाहद निकल चुके हैं, सर्व करने के लिए तैयार, तो अब हम देख लेते हैं कि हमें क्या क्या चाहिए, दही बढ़ा बनाने के लिए, ये खटी मिटी इमली की चट आउडर, काला नमाक, थोड़ा सा हमने डेकोरेशन के लिए चाहिए, कटा हुआ हरा धनिया, और ये हर धनिय की चटनी मैंने बना के रखिए, और ये बुना जीरा, चटनी की रेसी भी मेरे चैनल पर मिल जाएगी आपको, और ये है दही, जिसको मैंने ठंडा करने फ्रिज कर लेते हैं, तो फ्रेंट्स यहां पर एसेंबल करने के लिए हमने यहां पर दो दही बड़े में इसके अंदर रखोंगी, प्लेट में एक दही बड़े से मन नी भरता ना, और इस पर हम डालेंगे बिलकुल फलफी सा एकदम ठंडा ठंडा दही, एकदम बढ़िया वाला हुआ यह देखिए, दही बड़ा हो के लिए दही हमने डाल चुके हैं, अब डालेंगे हमारी खट्टी मीटी चटनी, यह देखिए, इसको तो देखती फ्रेंट्स मेरे तो मूं में पानी आ रहा है, अब थोड़ी सी हरे दनिये की चटनी डाल लेते हैं इसके उपर, यह ल लाल मिर्ची, जितना स्पाइसी आप खाना चाहते हैं, और थोड़ा सा यहां पर डाल रहे हम बुना जीरा, यह सारे मसाले के बाद अब इसको कर लेते हैं, गार्निश, कटेवे हरे धनिये से, अब मैं आपको दिखाती हूं इसको तोड़के कि कितना सॉफ्ट है यह देख एक बार और मैं आपको दिखा रही हूं, यह देखिए दूसरा वाला भी, मैंने दो और इसमें एसेंबल कर लिए, क्योंकि मुझे मन नहीं मान रहा था कि एक प्लेट लगा रहे हैं, तो कम से कम चार दही बड़े होने चाहिए हैं, तो लीजी हमारे दही बड़े बन कर तय क्यार हो चुके हैं दिवाली के वेलकम के लिए, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी खुल मत भूलिएगा, ओके फ्रैंस मिलेंगे फिर, बाई बाई